आज के video में non chordata पर आधारित लगभग 400 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए पहले non chordata के अंतर्गत प्रोटोजोआ से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
पहला क्वेश्चन लेते हैं, सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने प्रोटोजोआ का अध्ययन किया था? चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ऐसा कौन सा वैज्ञानिक था जिसने प्रोटोजोआ का अध्ययन किया था? तो इसमें ऑप्शन सही होगा पहला, ल्यूवेनहॉक ने प्रोटोजोआ का अध्ययन किया था। और जो लीनियस हैं, इनका पूरा नाम कैरोलस लीनियस था। इन्होंने द्विनाम पद्धति दिया था और ये वर्गीकरण विज्ञान के पिता भी कहे जाते हैं, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी भी कहे जाते हैं। और जो अरस्तु हैं, अरस्तु ने संघ जो porifera है, porifera के जीवों को स्पंज कहा था, यानी स्पंज नाम किसने दिया था? तो अरस्तु ने दिया था। और जंतु विज्ञान के जनक भी इन्हें ही कहा जाता है। और जो लैमार्क हैं, ये वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट में डिफरेंस बताए थे। वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट में अंतर इन्होंने बताया था और biology शब्द का भी प्रयोग इन्होंने किया था और जैव विकास से संबंधित इन्होंने सिद्धांत भी कई सारे दिए हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया रोग किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो इसका आंसर बताने से पहले आपको बता दें कि प्रोटोजोआ फाइलम जो है, इसका संपूर्ण लेक्चर मेरे पिछले video में अपलोडेड है। आप लोग जाकर के लेक्चर को समझ लीजिए, उसमें कहीं से भी क्वेश्चन बन सकते हैं, मैंने अच्छे से डिटेल से समझाया हुआ है। तो वो चैनल पर जाकर के वो video देख लीजिए, tgt के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसमें पूछा गया है मलेरिया रोग किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो हम सभी लोग जानते हैं प्लाज्मोडियम के कारण मलेरिया रोग हो जाता है। और जो ट्रिपैनोसोमा है, इससे निद्रा रोग हो जाता है या अफ्रीकी निद्रा रोग हो जाता है। और जो एंट अमीबा है, इससे पेचिस रोग हो जाता है या आमातिसार हो जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है? द्विखंडन, संयुग्मन, बहुविखंडन, इनमें से कोई नहीं। लैंगिक जनन कहा गया है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहा गया है। तो संयुग्मन के द्वारा या कॉन्जुगेशन के द्वारा लैंगिक जनन होगा, यानी जब तक नर और मादा युग्मक नहीं मिलेंगे तब तक लैंगिक जनन नहीं होता है। इसलिए लैंगिक जनन की बात की गई है तो संयुग्मन होगा, जबकि जो द्विविखंडन है और बहुविखंडन है ये सब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के पार्ट होते हैं या अलैंगिक जनन के पार्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रोटोजोआ नहीं है। अमीबा, यूग्लिना, ल्यूकोसोलेनिया और पैरामीशियम, कौन सा प्रोटोजोआ नहीं है?
तो देखिए जो तीसरा वाला ऑप्शन है ल्यूकोसोलेनिया, ये प्रोटोजोआ नहीं है क्योंकि ये porifera संघ का जंतु है, जबकि जो अमीबा है, यूग्लिना है और पैरामीशियम है, ये प्रोटोजोआ संघ के जंतु हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में मलेरिया परजीवी की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे। मलेरिया परजीवी की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। मलेरिया परजीवी की खोज वैज्ञानिक चार्ल्स लेवेरॉन ने की थी, चार्ल्स लेवेरान ने। और जो रोनाल्ड रास थे, इन्होंने मलेरिया और मच्छर के बीच में संबंध को खोजा था, मलेरिया और मच्छर के बीच में संबंध को। और आपको बता दें जो ग्रासी थे, इन्होंने लाइफ साइकिल को खोजा था, जो प्लाज्मोडियम है इसकी लाइफ साइकिल को खोजा था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजॉन्ट कहाँ बनता है? साइजॉन्ट कहाँ बनता है पूछा गया है।
आंसर जानने से पहले यदि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि वीडियो आपको फ्री में प्रोवाइड करवाया जा रहा है, तो इतना तो बनता है कि लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो जितने भी लोग अभी तक लाइक और शेयर नहीं किए हैं, लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो इसका ऑप्शन सही होगा सी, ए और बी दोनों में, यानी आरबीसी में भी और यकृत में भी।
और आपको यहीं पर बता दें, जो मुद्रिका अवस्था है, जो अमीबीय अवस्था है, विखंडी जनन अथवा साइजोगोनी है, ये भी मनुष्य में बनते हैं। ये भी स्टेजेस जो होती हैं ये मनुष्य के अंदर होती हैं, इन पर भी क्वेश्चन बनते हैं और आए भी हैं। मुद्रिका अवस्था, अमीबीय अवस्था, साइजोगोनी। पैरामीशियम में जननिक पदार्थ का आदान प्रदान किस प्रक्रिया में होता है? जननिक पदार्थ का आदान प्रदान किस प्रक्रिया में होगा? तो संयुग्मन के द्वारा होगा या कॉन्जुगेशन के द्वारा ही होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अमीबा में पादाभ की गति का कारण क्या है? जो पादाभ होते हैं स्यूडोपोडिया अमीबा में पाए जाते हैं, इनकी गति या मोशन का कारण पूछा गया है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका ऑप्शन सही होगा सी, श्यानता में परिवर्तन। श्यानता में परिवर्तन, श्यानता क्या होती है? तो विस्कोसिटी होती है, विस्कोसिटी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ का प्रचलनांग नहीं है या लोकोमोटरी ऑर्गेनल नहीं है, कौन सा नहीं है? यानी किससे प्रोटोजोआ जो होते हैं नहीं चलते हैं? कसाभिक, पश्चिमाभ, पदाभ, ये तीनों पाए जाते हैं, जबकि जो सूक है ये प्रोटोजोआ संघ में नहीं पाया जाता है। तो यही ऑप्शन सही होगा सी वाला। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में संकुचनशील धानी का उद्देश्य है। संकुचनशील धानी का उद्देश्य क्या है पूछा गया है।
तो इसका ऑप्शन सही होगा पहला, परासरण नियमन एवं नाइट्रोजनी अपशिष्टों को बाहर निकालने के लिए संकुचनशील धानी या कंट्रैक्टिल वैक्यूल पाई जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस पूर्वज जीव से पादप और जंतु विकसित हुए हैं उनसे कौन सा प्रोटोजोआ मिलता जुलता है? अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, प्लाज्मोडियम। देखिए क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे, पादप और जंतु कहा गया है तो पादपों और जंतुओं के बीच की कड़ी यूग्लीना होती है, क्योंकि इसमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और भोजन ना मिलने पर ये प्रकाश संश्लेषण करके यानी प्रकाश संश्लेषण क्रिया के माध्यम से भी भोजन का निर्माण कर लेता है, इसीलिए इसको पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी भी कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी अमीबा को लवणीय जल में स्थापित कर दिया जाए तो इसकी संकुचनशील धानी, यानी अगर समुद्री जल में इसको स्थापित कर दें, क्योंकि समुद्री जल लवणीय जल होता है, तो इसकी जो संकुचनशील धानी है उसमें क्या परिवर्तन होगा? होगा सर सही होगा इसमें से बी, अदृश्य होगी, अदृश्य हो जाएगी, दिखेगी नहीं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिकूल परिस्थितियों में अमीबा जनन करता है। तो प्रतिकूल परिस्थितियां आने पर अमीबा परिकोष्ठन के द्वारा जनन करता है या इंसिस्टमेंट के द्वारा जनन करता है, इंसिस्टमेंट के द्वारा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका का प्रसारण होता है। प्रसारण यानी कैसे फैलता है? तो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका कैसे फैलेगा? संदूषित भोजन एवं जल के द्वारा। अगर गंदा भोजन हम कर लेते हैं तो या गंदा जल पी लेते हैं तो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका हमारे शरीर के अंदर चला जाता है और पेचिस या आमातिसार नामक रोग पैदा करता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका की एक पुटी अथवा सिस्ट से कितने एंट अमीबा बाहर आते हैं? अगर एक पुटी उसने बनाई है तो कितने एंट अमीबा बाहर आएंगे? आठ, चार, दो, एक। ऑप्शन इसमें कौन सा सही होगा? तो ऑप्शन सही होगा आठ पुटी बाहर आएंगी, आठ, एट, यानी पहला वाला ऑप्शन सही होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका में उत्सर्जन घटित होता है। उत्सर्जन घटित होता है किसके द्वारा घटित होता है? तो सामान्य सतह के द्वारा, जो सामान्य सतह होती है उसी के द्वारा उत्सर्जन हो जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में प्लाज्मोडियम की संक्रामक अवस्था कौन सी है? तो मैंने थ्योरी में आपको बताया था बीजाणुज अवस्था जो होती है ये संक्रामक अवस्था होती है और बीजाणुज अवस्था को स्पोरोजोइट कहा जाता है, स्पोरोजोइट।
यानी स्पोरोजॉइट जो स्टेज है ये इन्फेक्टिव स्टेज होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मच्छर की आहार नाल में पाचन के समय प्लाज्मोडियम की कौन सी अवस्था पलायन करती है? पाचन के समय कौन सी अवस्था पलायन करती है? तो इसमें आंसर सही होगा बी, युग्मक जनक और गैमेटोसाइट। आप लोगों को बता दें कि सभी लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो अच्छा है या नहीं है। मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, कम से कम आप लोग थोड़ा सा कोऑपरेट हमारे साथ करें। फिर अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मोडियम के चल युग्मनज पाए जाते हैं। प्लाज्मोडियम के चल युग्मनज किसमें पाए जाते हैं? तो आंसर सभी लोग जानते हैं, मादा एनाफिलीज के आंत में पाए जाते हैं, मादा एनाफिलीज की आंत में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मलेरिया परजीवी का संक्रमण काल सर्वाधिक होता है? सबसे ज्यादा संक्रमण काल किसका अधिक होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, प्लाज्मोडियम मलेरी या प्लाज्मोडियम मलेरियाई का संक्रमण काल सबसे अधिक होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मादा एनाफिलीज के आमाशय में प्लाज्मोडियम की लगभग सभी अवस्थाएं पच जाती हैं, केवल किसको छोड़कर? केवल कहा गया है तो युग्मक जनक को छोड़। फिर अगला क्वेश्चन है, एंट अमीबा का संक्रमण होता है। एंट अमीबा संक्रमित कैसे करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें ऑप्शन सही होगा डी, चतुर्केंद्रकीय सिस्ट के द्वारा। यानी एक सिस्ट होती है उसमें चार केंद्रक होते हैं, वही उसकी संक्रामक अवस्था होती है। जब मैंने एंट अमीबा का लाइफ साइकिल आपको समझाया था पिछले लेक्चर में, तो उसमें आपको ये चीज बताई थी। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, काला आजार फैलता है। काला आजार कैसे फैलता है? तो इसका ऑप्शन सही होगा पहला, फ्लीबोटोमस के द्वारा काला आजार फैलता है। आपको बता दें कि काला आजार नामक रोग सामान्यतः प्रोटोजोआ जो होता है लीशमैनिया डोनोवेनी, लीशमैनिया डोनोवेनी के द्वारा होता है। और लीशमैनिया डोनोवेनी का वाहक कौन है, कैरियर इसका कौन होता है? तो रेत मक्खी अथवा सैंड फ्लाई अथवा बालू मक्खी अथवा उसे ही फ्लीबोटोमस कहा जाता है। तो फ्लीबोटोमस क्या है? रेत मक्खी है अथवा ये सैंड फ्लाई होती है। तो कालाजार कैसे फैलता है? तो रेत मक्खी के द्वारा अथवा सैंड फ्लाई के द्वारा अथवा फ्लीबोटोमस के द्वारा फैलता है। और यही क्या करती है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर इसको ले जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालाजार निम्न के द्वारा प्रसारित होती है। किसके द्वारा प्रसारित होती है? तो हम सभी लोग जान चुके हैं सैंड फ्लाई अथवा बालू मक्खी अथवा फ्लीबोटोमस के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रसारित होती है या फैलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंड फ्लाई किस रोग के रोगाणुओं को फैलाती है? ऐसा कौन सा रोग है जिसके रोगाणुओं को फैलाती है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें काला आजार, क्योंकि अभी तक ये तीनों क्वेश्चन जो हमने बताए हैं इसी से रिलेटेड थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला आजार तथा ओरिएंटल सार रोग निम्न में से किसके द्वारा फैलता है?
किसके द्वारा फैलेगा? तो हम सभी लोग जानते हैं सैंड फ्लाई के द्वारा फैलता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीशमैनिया डोनोवेनी से कौन सा रोग होता है? लीशमैनिया डोनोवेनी से, तो देखिए उसी प्रश्न को घुमाकर रखा गया है, तो काला आजार नामक रोग फैलता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला आजार बीमारी का वाहक कौन है? तो वाहक कौन होगा? फ्लीबोटोमस होगा या रेत मक्खी होगी या सैंड फ्लाई होगी, क्योंकि कैरियर को पूछा गया है, वाहक को पूछा गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिराणुओं में सुफनर के बिंदु दिखाई देते हैं, सुफनर के बिंदु किसके कारण दिखाई देते हैं? तो ऑप्शन सही होगा इसमें बी, मलेरिया के कारण दिखाई देते हैं। मलेरिया, आपको बता दें जो हमारे शरीर की आरबीसी हैं, आरबीसी में सुफनर के बिंदु मलेरिया रोग के दौरान दिखाई देते हैं। जब मलेरिया रोग होता है तो एक विशेष स्टेज आती है, तब सुफनर के बिंदु दिखाई देते हैं। और जो मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम है, मलेरिया परजीवी कौन सा है? प्लाज्मोडियम है। तो प्लाज्मोडियम के जो क्रिप्टोमेरोजॉइड्स होते हैं ये आरबीसी में प्रवेश कर जाते हैं, घुस जाते हैं, और घुसने पर सिग्नेट रिंग अवस्था, अमीबीय अवस्था ये सब प्रदर्शित करते हैं। और अमीबी अवस्था में नारंगी या पीले रंग के डॉट दिखाई देते हैं, उन्हें सुफनर का बिंदु कहा जाता है। जो अमीबी अवस्था होती है उसमें नारंगी या पीले रंग के डॉट दिखाई देते हैं, उसे ही क्या कहते हैं? सुफनर के बिंदु कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ का एक वर्ग जिसमें केवल आंतरिक परजीवी सम्मिलित हैं, ऐसा कौन सा वर्ग है जिसमें केवल आंतरिक परजीवी यानी शरीर के अंदर रहते हैं वे? तो ऐसा ऑप्शन सही होगा इसमें सी, स्पोरोजोआ, यानी संघ प्रोटोजोआ के वर्ग स्पोरोजोआ के अंतर्गत केवल अंतः परजीवी पाए जाते हैं या इंडो पैरासाइट पाए जाते हैं। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में पोषण कैसा होता है? पोषण कैसा होता है? न्यूट्रिशन इन अमीबा, तो इसमें होलोजोइक, होलोजोइक प्रकार का न्यूट्रिशन पाया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजांट अवस्था पाई जाती है। साइजांट अवस्था किसमें पाई जाती है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें बी, मानव के लाल रुधिराणुओं में साइजांट अवस्था पाई जाती है। दो स्थानों पर पाई जाती है, पहला तो मनुष्य के यकृत कोशिकाओं में या लीवर सेल्स में पाई जाती है, और दूसरा मनुष्य की लाल रुधिराणुओं यानी आरबीसी में पाई जाती है। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की संक्रामक अवस्था कौन सी होगी? तो चतुष्केंद्रकीय कोष्ठक यानी जिसमें चार केंद्रक होते हैं, ऐसी सिस्ट जो होती है उसी में संक्रामक अवस्था होती है, यानी वही संक्रामक अवस्था होती है। और इसका निर्माण कहाँ होता है? तो मनुष्य की आंतों में होता है, आंतों में, और ये मल के साथ बाहर आ जाता है। जैसे मल त्याग किया, फीसिस निकाला तो बाहर आ जाता है, और जब बाहर आ जाता है तो जल आदि खाद्य पदार्थों के संपर्क में आने पर ये फिर संक्रमित करता है मनुष्य को और अमीबी पेचिस नामक रोग या डिसेंट्री नामक रोग पैदा करता है। फिर नेक्स्ट है, पेचिस उत्पन्न करने वाला कारक है। पेचिस किससे उत्पन्न होती है? तो एंट अमीबा से पेचिस नामक रोग उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका में होती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका में one contractile vacuole, two contractile vacuole, three contractile vacuole या कंट्रैक्टिल वैक्यूल एब्सेंट। ऑप्शन सही होगा इसमें डी, कंट्रैक्टिल वैक्यूल एब्सेंट होती है, यानी संकुचित धानी अनुपस्थित होती है, नहीं पाई जाती है। संकुचनशील धानी कोशिका में परासरण नियंत्रण का कार्य करती है और एंट अमीबा एक प्रोटोजोआ परजीवी है, यानी परजीवी प्रोटोजोआ है जो मनुष्य की आंत में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव परजीवी प्रोटोजोआ मनुष्य के मुख में पाया जाता है और मसूढ़ों को क्षति पहुंचाता है? देखिए इसको भी मैंने थ्योरी में बताया था, तो इसका आंसर सही होगा पहला, एंट अमीबा जिंजिवैलिस जो होता है ये मसूढ़ों यानी दांतों में पाया जाता है और मसूढ़ों को क्षति पहुंचाता है, हानि पहुंचाता है, उनको डैमेज करता है। आपको बता दें कि एंट अमीबा जिंजिवैलिस प्रोटोजोआ संघ का सदस्य है और ये करता क्या है, जो जिंजिवाइल ऊतक होता है दांतों में उसी में घुसा रहता है और अपना भोजन मुख गुहा के एपिथेलियम ऊतक और भोजन के टुकड़े, जीवाणु आदि से प्राप्त करता रहता है और हमारे मसूढ़ों को खत्म भी करता रहता है, क्षति भी उनको पहुंचाता रहता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ के जंतुओं में संकुचनशील धानी का कार्य है। संकुचनशील धानी का कार्य क्या होता है? कंट्रैक्टिल वैक्यूल का कार्य क्या होता है? ऑप्शन सही होगा सी, परासरण नियंत्रण का कार्य होता है या ऑस्मो रेगुलेशन का कार्य होता है। कहने का मतलब यह है कि उनकी कोशिका में जल का नियंत्रण करता है और यह केवल ताजे जल या फ्रेश वाटर में रहने वाले प्रोटोजोआ में होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्य कथन पहचानिए, Identify the true statement. Option इसमें कौन सा सही होगा? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सत्य कथन को पहचानना है तो इसमें ऑप्शन सही होगा पहला, प्रोटोजोआ अधिकतर विषमपोषी होते हैं या हेट्रोट्रॉप्स होते हैं, यानी संघ प्रोटोजोआ के अंतर्गत जितने भी जीव आते हैं वो सभी एक कोशिकी होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। और जो यूनिसेलुलर होते हैं तो उनकी कोशिकाएं कैसी होंगी? प्रोकैरियोटिक प्रकार की होती हैं। और प्रोकैरियोटिक प्रकार की जिनकी कोशिकाएं होती हैं ऐसे जीव अधिकतर विषमपोषी या हेट्रोट्रॉप्स होते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राइकोसिस्ट का कार्य है। ट्राइकोसिस्ट का कार्य क्या है? Function of trichocyst is.
आंसर सही होगा इसमें से पहला, बचाव एवं सुरक्षा के लिए होता है। और ट्राइकोसिस्ट पैरामीशियम तथा अन्य सीलिएट्स प्रोटोजोआ में, यानी जो ऐसे प्रोटोजोआ जिनमें सीलिया पाए जाते हैं, तो इसलिए कहा गया सीलिएट्स प्रोटोजोआ में पाए जाते हैं। और ये मुख्य रूप से सुरक्षा का कार्य करते हैं। इसके अतिरिक्त ये बचाव और शिकार को पकड़ने का भी कार्य करते हैं जो ट्राइकोसिस्ट होते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरूपी अवस्थाएं किसके जीवन चक्र में पाई जाती हैं? बहुरूपी अवस्थाएं, Polymorphic forms are found during the life cycle of, option सही होगा इसमें से बी, ट्रिपैनोसोमा में पाई जाती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में संयुग्मन में किसका आदान प्रदान होता है? पैरामीशियम में जो संयुग्मन होता है, जो कॉन्जुगेशन होता है, conjugation in paramecium involves exchange of, answer सही होगा इसमें पहला, लघु केंद्रिका या माइक्रोन्यूक्लियाई का आदान प्रदान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषम रूपी केंद्रक पाए जाते हैं। विषम रूपी यानी हेट्रोमॉर्फिक न्यूक्लियाई ऑकर इन किसमें पाए जाते हैं? आंसर सही होगा इसमें से डी, सीलिया युक्त प्रोटोजोआ में विषम रूपी केंद्रक पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम का सूक्ष्म केंद्रक होता है, द्विगुणित, बहुगुणित, अप्रजाई, आरएनए का प्रमुख स्रोत। पैरामीशियम का सूक्ष्म केंद्रक कैसा होता है? आंसर सही होगा इसमें से पहला, डिप्लॉइड होता है, डिप्लॉइड या द्विगुणित होता है। आपको बता दें कि पैरामीशियम में दो केंद्रक पाए जाते हैं, सूक्ष्म केंद्रक माइक्रोन्यूक्लियस तथा गुरु केंद्रक मैक्रोन्यूक्लियस कहलाता है, और दोनों ही द्विगुणित होते हैं, यानी लघु केंद्रक और दीर्घ केंद्रक दोनों ही द्विगुणित होते हैं, डिप्लॉइड होते हैं। जो गुरु केंद्रक होता है यानी जो बड़ा वाला केंद्रक होता है, ये कोशिका में उपापचय को नियंत्रित करता है, और जो सूक्ष्म केंद्रक होता है ये जनन में भाग लेता है। छोटा वाला जो केंद्रक होता है वो जनन क्रिया में भाग लेता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में संयुग्मन सहायता करता है। संयुग्मन किसमें सहायता करता है? Conjugation helps in paramecium in. Answer सही होगा इसमें सभी, यानी उपयुक्त सभी में हेल्प करता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिल्वर लाइन तंत्र संबंधित है। सिल्वर लाइन तंत्र किससे संबंधित है? आंसर सही होगा इसमें से सी, पैरामीशियम से संबंधित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में संयुग्मन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? आंसर इसमें कौन सा सही होगा? Regarding the conjugation in paramecium, which of the following statement is true? Answer सही होगा इसमें सी, बनने वाले चार लघु केंद्रक में से तीन विघटित हो जाते हैं। जो पैरामीशियम है इसमें प्रायः संयुग्मन अथवा कॉन्जुगेशन विधि के द्वारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक जनन होता है और इसमें लघु केंद्रक जो होता है, जो माइक्रो न्यूक्लियाई होता है, यही भाग लेते हैं। अभी मैंने बताया था जनन में कौन सा केंद्रक भाग लेता है, तो छोटा वाला केंद्रक या लघु केंद्रक या माइक्रो न्यूक्लियाई भाग लेता है और यह पहले वृद्धि करता है, पहले बड़ा होता है, फिर इसमें अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस डिवीजन होता है, जिससे मियोसिस डिवीजन होने से क्या होता है कि चार अगुणित केंद्रक बन जाते हैं या चार हैप्लॉइड न्यूक्लियस बन जाते हैं। इनमें से तीन तो नष्ट हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, एक शेष बचता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी की संक्रामक अवस्था होती है। मलेरिया परजीवी की संक्रामक अवस्था तो बीजाणुज होती है, बीजाणुज स्पोरोजोइट होती है। अभी क्वेश्चन पहले आया भी था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रोगजनक कसा भी नहीं है? रोगजनक कसा भी नहीं है कहा गया है। आंसर सही होगा इसमें से डी, नक्टिलुका। नक्टिलुका जो होता है ये रोगजनक कसा भी नहीं है, यानी कि ये नक्टिलुका एक तरीके का डायनोफ्लैजिलेट होता है, डायनोफ्लैजिलेट, और इसमें प्रकाश संश्लेषी वर्णक नहीं पाए जाते हैं या फोटोसिंथेटिक पिगमेंट नहीं पाए जाते हैं, इसीलिए इसमें पोषण होलोजोइक होता है, होलोजोइक, और यह परजीवी नहीं होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी के गैमेटोसाइट बनते हैं। गैमेटोसाइट कहाँ पर बनते हैं? आंसर सही होगा इसमें से बी, मनुष्य के रक्त में बनते हैं, blood of man. Next question है, चतुर्थक मलेरिया का कारण है। चतुर्थक मलेरिया का कारण क्या है? आंसर सही होगा इसमें से बी, प्लाज्मोडियम मलेरियाई होता है। आपको बता दें जो तृतीयक मलेरिया होता है इसमें हर 48 घंटे में बुखार आता है और या प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है, फैल्सिपेरम है, ओवल है, इनके द्वारा होता है। और जो चतुर्थक मलेरिया है इसमें हर बहत्तर घंटे में बुखार आता है और जो दैनिक मलेरिया है इसमें लगभग रोज 24 घंटे में बुखार आता है और यह एक से अधिक जातियों के संक्रमण से होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमस्तिष्क मलेरिया इसके द्वारा होता है। किसके द्वारा प्रमस्तिष्क मलेरिया होता है? Cerebral malaria is caused by. Answer सही होगा इसमें से सी, प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के द्वारा होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउरर्स डार्ट्स मनुष्य के एरिथ्रोसाइट्स में अवलोकित होते हैं यदि वे निम्न में से संक्रमित हों, तो इसमें ऑप्शन सही होगा बी वाला, प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम। आपको बता दें कि प्लाज्मोडियम वाइवैक्स सुफनर डार्ट्स इसमें पाए जाते हैं, सुफनर डार्ट्स, जो प्लाज्मोडियम ओवल है इसमें भी सुफनर डाट्स पाए जाते हैं। जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है इसमें माउरर्स डाट्स पाए जाते हैं। जो प्लाज्मोडियम मलेरी है इसमें जिमेनस डाट्स पाए जाते हैं। तो सभी डाट्स याद रखेंगे। वाइवैक्स में सुफनर डाट्स, ओवल में सुफनर डाट्स, फैल्सीपेरम में माउरर्स डाट्स और मलेरियाई में जिमेनस डाट्स पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइटोपाइग पाया जाता है। साइटोपाइग किसमें पाया जाता है? आंसर सही होगा इसमें से पहला पैरामीशियम में पाया जाता है। आपको बता दें कि साइटोपाइग क्या है। पैरामीशियम के खाद्य उपकरण का भाग होता है, फूड इक्विपमेंट का भाग होता है। पैरामीशियम में जो शरीर होता है, पैरामीशियम का शरीर के दाएं भाग में एक अस्थायी खुला भाग होता है, टेम्पोररी खुला भाग होता है, उसे ही साइटोपाइग कहा जाता है। और इसका निर्माण तब होता है जब अपचे पदार्थ शरीर से बाहर निकलते हैं, तब बनता है। अनडाइजेस्टेड जो फूड होता है वो निकलने लगता है, तब इसका निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीमक लकड़ी का पाचन ऐसे एंजाइम की सहायता से करती है जो स्रावित होता है। लार ग्रंथियों से, मध्यांत्र की कोशिकाओं से, सहजीवी प्रोटोजोआ द्वारा, शरीर के बाहर जीवाणु तथा कवकों के द्वारा। आंसर सही होगा इसमें से सी, सहजीवी प्रोटोजोआ के द्वारा। आपको बता दें कि दीमक में कुछ सहजीवी प्रोटोजोआ ट्राइकोनिम्फा पाए जाते हैं, ट्राइकोनिम्फा जो कि ग्लूकोसाइडेज एंजाइम स्रावित करते हैं। ग्लूकोसाइडेज एंजाइम जो ट्राइकोनिम्फा होते हैं ये क्या करते हैं, ग्लूकोसाइडेज एंजाइम स्रावित करते हैं। और यह एंजाइम लकड़ी में उपस्थित सेलुलोज का पाचन कर डालता है, सेलुलोज को पचा डालता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंगिक जनन का कोई प्रमाण नहीं मिलता है, किसमें नहीं मिलेगा? आप लोगों ने यदि अभी तक वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए। तो इसका आंसर कौन सा सही होगा? आंसर सही होगा बी, युगलिना विरिडिस में। युगलिना विरिडिस में लैंगिक जनन का कोई प्रमाण नहीं मिलता है। आपको बता दें कि यह अलैंगिक विधियों के द्वारा द्विभाजन हो यानी बाइनरी फिशन हो या बहुविभाजन हो, चाहे मल्टीफिन फिशर के द्वारा जनन करता है। और इसमें परिकोष्ठन भी होता है, इंसिस्टमेंट भी पाया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका द्वारा जल पीने की प्रक्रिया को कहते हैं। कोशिका के द्वारा जल पीने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? The cells water drinking phenomena is termed as. Answer सही होगा इसमें से डी, पिनोसाइटोसिस कहा जाता है, पिनोसाइटोसिस। और आपको बता दें कि कोशिका के द्वारा बाह्य माध्यम से किसी भी द्रवीय पदार्थ या किसी भी लिक्विड को ग्रहण करने की प्रक्रिया पिनोसाइटोसिस कहलाती है।
और आपको यहीं पर बताते चलें कि जो ठोस होते हैं, जो सॉलिड होते हैं, सॉलिड पदार्थों को ग्रहण करना कोशिका भक्षण कहलाता है या फैगोसाइटोसिस कहलाती है। फैगोसाइटोसिस अगर सॉलिड पदार्थों को खाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा के पादाभ इसके लिए महत्वपूर्ण हैं। किसके लिए महत्वपूर्ण होते हैं? तो गमन और भोजन ग्रहण करने के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। The pseudopodia of amoeba are important for locomotion and feeding. Answer सही होगा इसमें से डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ प्रोटोजोआ के वर्गीकरण मुख्य आधार है। वर्गीकरण का मुख्य आधार क्या है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से बी, गमनांगक। गमनांगक मुख्य आधार होते हैं। गमनांगक को देखकर वर्गीकरण किया गया है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ का वर्गीकरण आधारित है निम्न पर। किस पर आधारित? Classification of protozoa is based on. तो चलन अंगक कहो चाहे गमनांगक कहो, भी क्वेश्चन आया अभी तक घुमाकर इस तरह से पूछते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस आधार पर प्रोटोजोआ संघ चार वर्गों में बटा है? ऐसा कौन सा आधार है जिसमें प्रोटोजोआ संघ को चार वर्गों में बांटा गया है? तो गति विषयक संरचना को देखकर। अब देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर इस तरह से पूछा है, गति विषयक संरचना क्या है, यानी चलन अंगकों को देख करके या गमनांगकों को देख करके इनको वर्गीकृत किया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोल्यूमिनेसेंस प्रदर्शित होती है। बायोल्यूमिनेसेंस किसके द्वारा प्रदर्शित होती है? आंसर इसमें सही होगा पहला, सिरेटियम के द्वारा प्रदर्शित होती है। आपको बता दें बायोल्यूमिनेसेंस क्या है, तो बायोल्यूमिनेसेंस वह घटना होती है, ऐसा फिनोमिना होता है जिसमें कोई भी जीव प्रकाश उत्पन्न करता है या प्रकाश पैदा करता है या प्रदर्शित करता है। और इनमें जो सिरेटियम है एक ऐसा यही जीव है जो प्रकाश पैदा करता है और ये प्रोटोजोआ संघ के अंतर्गत आता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में भोजन ग्रहण की विधि है। पैरामीशियम में भोजन ग्रहण की विधि कौन सी है? तो सभी लोग जान चुके हैं, होलोजोइक प्रकार का न्यूट्रिशन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में साइक्लोसिस की परिघटना का संबंध होता है इससे। साइक्लोसिस की घटना का संबंध किससे होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, पाचन अथवा डाइजेशन से संबंधित होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम की पश्च संकुचनशील रिक्तिका स्पंदन करती है। पीछे वाली जो संकुचनशील रिक्तिका होती है या जो पोस्टीरियर कंट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है वो स्पंदन करती है। स्पंदन, तो आंसर सही होगा इसमें से सी, अग्र रिक्तिका के द्रुततर से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मोडियम में लघु युग्मक और गुरु युग्मक बनाते हैं। लघु युग्मक और गुरु युग्मक क्या बनाते हैं? यानी microgametes and megagametes in Plasmodium forms जाइगोट्स बनाते हैं। जाइगोट यानी युग्मनज का निर्माण करते हैं। जाइगोट क्या होता है? युग्मनज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर मलेरिया परजीवी की उकाइनीट अवस्था पाई जाती है? उकाइनीट अवस्था किस स्थान पर पाई जाती है? तो मच्छर के आमाशय, जो मच्छर का आमाशय होता है, स्टमक ऑफ मॉस्किटो होता है, उसमें पाई जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के संक्रामक चरण को कहा जाता है। संक्रामक चरण, the infective stage of Plasmodium vivax is known as C बीजाणु, स्पोरोजॉइट। देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर कई बार पूछा जाता है, तो इस तरह से घुमाकर पूछा गया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीजीजी अवस्था पाई जाती है। सीजीजी अवस्था किसमें पाई जाती है? तो आंसर सही होगा पहला, ग्रीगेराइना में पाई जाती है। ग्रीगेराइना की वयस्क अवस्था को ट्रोफोजॉइट कहा जाता है और दो परिपक्व ट्रोफोजॉइट के आपस में जुड़ने की प्रक्रिया सिजजी कहलाती है। सिजजी क्या होता है? जब दो मेच्योर ट्रोफोजॉइट आपस में जुड़ जाते हैं तो उसे ही सिजजी कहा जाता है और इसके बाद और इसके बाद में ये गैमोंट में बदल जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में निद्रा रोग का कारण। तो ट्रेपेनोसोमा गैम्बियंस निद्रा रोग का कारण या स्लीपिंग सिकनेस का कारण होता है। और इसके बारे में अधिक डिटेल के लिए मेरा पिछला लेक्चर आप देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोसिना पैल्पेलिस किसका जंतु वैज्ञानिक नाम है? ग्लोसिना पैल्पेलिस, तो आंसर इसमें सही होगा सीसी मक्खी का जंतु वैज्ञानिक नाम ग्लोसिना पैल्पेलिस होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोसिना पैल्पेलिस किसका वाहक है? यानी सीसी मक्खी किसका वाहक है? तो सीसी मक्खी निद्रा रोग का वाहक होती है, निद्रा रोग अथवा स्लीपिंग सिकनेस का वाहक होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंचनशील रिक्तिका पाई जाती है। कुंचनशील रिक्तिका किसमें पाई जाती है? आंसर इसमें सही होगा डी, ऑल ऑफ those, यानी अमीबा, यूग्लिना और पैरामीशियम सभी में कुंचनशील रिक्तिका पाई जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, विखंडन जो प्रजनन की एक विधि है समानता निम्नलिखित में से किसमें पाई जाती है? प्रोटोजोआ, हेलमिंथ, एनिलिडा, उपयुक्त सभी। तो विखंडन किसमें पाया जाता है? प्रोटोजोआ में पाया जाता है, प्रोटोजोआ में। फिर अंतिम क्वेश्चन को लेते हैं, सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। वन को दूसरे से सुमेलित करना है और नीचे जो कूट दिए गए हैं उसका उपयोग करके सही उत्तर को बताना है। तो ऑप्शन आपके सभी सामने रखे गए हैं, इनको देखिए और बताइए जल्दी से इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा।
तो इसमें ऑप्शन सही होगा बी वाला। तो बी वाले को कैसे सुमेलित करेंगे, सही सुमेलन क्या होगा इसका? जो डेंगू बुखार है एडीज एजिप्टी नामक मच्छर से फैलता है, एडीज एजिप्टी नामक मच्छर से इसका वाहक होता है। जो हाथी पांव है ये क्यूलेक्स फैंटिगन्स या क्यूलेक्स पाइपियंस के द्वारा फैलता है। और जो काला जार है ये फ्लीबोटोमस या सैंड फ्लाई या बालू मक्खी के द्वारा फैलता है। और जो निद्रा रोग है ये ग्लोसिना पेपल्स के द्वारा फैलता है।
चलिए अब संघ porifera से पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
वीनस फूलों की टोकरी किसका साधारण नाम है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है वीनस फ्लावर बास्केट किसका साधारण नाम है? आंसर इसमें सही होगा बी, यूप्लेक्टेला का साधारण नाम वीनस फूलों की टोकरी होता है, क्योंकि आगे की ओर ये मुड़कर फूल जैसा स्ट्रक्चर बनाता है, आगे की तरफ मुड़ जाता है और मुड़कर फूल जैसा स्ट्रक्चर या फूल जैसी संरचना का निर्माण करता है, इसीलिए इसे वीनस फ्लावर बास्केट भी कहा जाता है। और इसका सूखा कंकाल सजावट के काम आता है, जब सूख जाता है तो इसके कंकाल को सजावट के लिए यूज किया जाता है। और जापानी लोग इसे शादी के समय उपहार में देते हैं। जापान में जब शादियां होती हैं तो जापानी लोग शादी के समय उपहार में देते हैं। और इसका मतलब ये होता है कि नवयुगल मृत्यु के बाद कब्र में भी एक साथ रहें। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंजों का लक्षण है। स्पंजों का लक्षण क्या होता है? तो सभी लोग जानते होंगे, सी वाला इसमें ऑप्शन सही होगा, छिद्र युक्त शरीर, यानी बॉडी पोरस होती है। पोरस यानी बहुत से पोर पाए जाते हैं, छिद्र पाए जाते हैं इनके शरीर में। और इनके शरीर पर दो तरीके के छिद्र होते हैं। सबसे ऊपरी सिरे पर एक बड़ा सा छिद्र होता है जिसे आस्कुलम कहा जाता है, और पूरे शरीर की सतह पर छोटे-छोटे से छिद्र पाए जाते हैं जिन्हें आस्टिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉलर कोशिकाएं पाई जाती हैं। कॉलर कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो स्पंजों में कॉलर कोशिकाएं पाई जाती हैं अथवा संघ porifera संघ के जंतुओं में कॉलर कोशिकाएं पाई जाती हैं। और कॉलर कोशिकाओं को कीप कोशिकाएं भी कहा जाता है अथवा इन्हें कोइनोसाइट्स भी कहा जाता है, चाहे कीप कोशिका कहो, चाहे कॉलर कोशिका कहो, चाहे कोइनोसाइट्स कहो। और इनकी पूरी जानकारी के लिए आप tgt biology वाला जो पार्ट थ्री वाला वीडियो है उसको देखिए, पूरी अच्छी तरह से आपके समझ में आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, porifera में कंकाल निर्माण करने वाली कोशिकाएं होती हैं। ऐसी कोशिकाएं जो कंकाल का निर्माण करती हैं, तो आंसर सही होगा इसमें से सी, स्क्लेरोब्लास्ट, जो स्क्लेरोब्लास्ट कोशिकाएं होती हैं, सेल्स होती हैं, ये कंकाल का निर्माण करती हैं, यानी कंटिकाओं का निर्माण करती हैं, स्पिक्यूल्स का फॉर्मेशन करती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंजों के लिए कौन सा लक्षण सार्वभौमिक है? सार्वभौमिक मतलब यूनिवर्सल है, यानी स्पंजों के लिए इसमें से कौन सा लक्षण यूनिवर्सल है? तो इसमें ऑप्शन सही होगा डी, उच्च पुनरुद्भवन की क्षमता, हाई रीजनरेशन की क्षमता। रीजनरेशन मतलब ये होता है कि जैसे उंगली वगैरह कट जाती है या शरीर का कोई अंग कोई भाग कट जाता है तो तुरंत उग आए या बहुत जल्दी से उग आए, तो उसे ही रीजनरेशन कहा जाता है। और अगर पूछा जाए कि रीजनरेशन की पावर किस सेल में होती है, ऐसी कौन सी सेल्स हैं जिनमें रीजनरेशन की पावर पाई जाती है, तो आर्कियोसाइट्स, जो आर्कियोसाइट्स सेल्स होती हैं इसमें रीजनरेशन की पावर होती है। और आपको बता दें जो अमीबोसाइट्स होती हैं, अमीबोसाइट्स में भी थोड़ी थोड़ी सी पावर होती है, लेकिन मेन आंसर आपका आर्कियोसाइट्स होगा। आर्कियोसाइट्स सेल्स ही रीजनरेशन की पावर रखती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाथ स्पंज होता है, बाथ स्पंज किसे कहा जाता है? नहाने का स्पंज किसे कहा जाता है? तो यू स्पंजिया को बाथ स्पंज के नाम से जाना जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोती उद्योग के लिए कौन सा स्पंज हानिकारक है? ऐसा कौन सा इसमें से स्पंज है जो मोती उद्योग के लिए हानिकारक है? तो आंसर इसमें सही होगा बी, क्लियोना। जो क्लियोना है ये सीप के अंदर छेद बना देता है और इसीलिए इसको बोरिंग स्पंज भी कहा जाता है, क्योंकि बोरिंग में क्या होता है कि छेद बना करके पानी निकाला जाता है, धरती में छेद बनाया जाता है तो पानी निकलता है, वैसे ही ये भी छेद बना देता है सीप में, इसीलिए इसको बोरिंग स्पंज भी कहा जाता है। और ये किस वंश का है? तो डेमो स्पंजिया वंश का है, डेमो स्पंजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, जापान में कौन सा स्पंज भेंट में दिया जाता है? ऐसा कौन सा स्पंज है जो भेंट में दिया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, यूप्लेक्टेला स्पंज जापान में भेंट में दिया जाता है। अभी आपको बताया भी था कि शादी के अवसर पर इसको उपहार के रूप में जापानी लोग देते हैं, क्योंकि वो मानते हैं कि नवयुगल मृत्यु के बाद भी कब्र में एक साथ रहें। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, संघ porifera का वर्गीकरण मुख्य रूप से इस पर आधारित है। संघ porifera का वर्गीकरण किस पर आधारित पूछा गया है, तो आंसर सही होगा इसमें से बी, कंकाल अथवा स्केलेटन पर संघ porifera का वर्गीकरण आधारित है। यानी इसको कितने भागों में बांटा गया porifera को, ये कंकाल के आधार पर बांटा गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कोशिकाएं स्पंजों के शरीर से जल धारा को बनाए रखती हैं। स्पंजों के शरीर में कौन सी कोशिकाएं जलधारा को बनाती हैं? तो कीप कोशिकाएं। मैंने लेक्चर में अच्छे से समझाया था, यदि आप लोग लेक्चर नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाकर के tgt pgt क्लास 3 वाला लेक्चर देख लीजिए, वहां से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कीप कोशिकाएं क्या होती हैं। तो ये कीप कोशिकाएं ही स्पंजों के शरीर में जलधारा को बनाए रखती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन स्पंज में अनुपस्थित है? इनमें से कौन सा ऐसा है जो स्पंज में अनुपस्थित है? तो तंत्रिका कोशिकाएं, संवेदी कोशिकाएं, ग्रंथि कोशिकाएं, इनमें से कोई भी नहीं है, यानी ये सभी अनुपस्थित होती हैं, या कहिए कि ये सभी नहीं पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूकोसोलेनिया में किस प्रकार का नलिका तंत्र पाया जाता है? ल्यूकोसोलेनिया में किस तरीके का नलिका तंत्र पाया जाता है? तो एस्कान प्रकार का नलिका तंत्र पाया जाता है या एस्कान टाइप कैनाल सिस्टम पाया जाता है या नाल तंत्र पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्कान नाल प्रणाली पाई जाती है, किसमें एस्कान नाल प्रणाली पाई जाती है? तो अभी क्वेश्चन आया था ल्यूकोसोलेनिया में एस्कान नाल प्रणाली पाई जाती है। तो इस तरह से घुमाकर एक ही प्रश्न को घुमाकर पूछा जाता है। तो एस्कान नाल प्रणाली ल्यूकोसोलेनिया में पाई जाती है। नाल प्रणाली यानी कैनाल सिस्टम की उपस्थिति स्पंजों का विशेष लक्षण होता है, porifera का विशेष लक्षण होता है। और मैंने पिछले video में आपको यानी कि लेक्चर वाले video में आपको बताया था कि एस्कान, साइकान और ल्यूकान ये तीन प्रकार के नाल प्रणालियां पाई जाती हैं, कैनाल सिस्टम होते हैं। और इनमें से जो एस्कान है सबसे सरल प्रकार की प्रणाली होती है जो ल्यूकोसोलेनिया स्पंज में पाई जाती है। और जो साइकान प्रणाली है ये स्काइफा अथवा साइकान में पाई जाती है, और जो ल्यूकान है ये स्पॉन्जिला में पाई जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकान में निषेचन होता है। साइकान में निषेचन कहाँ होता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, मीसेनकाइमा के अंदर निषेचन होता है अथवा मध्योतक के अंदर निषेचन होता है। आपको बता दें कि साइकान porifera संघ का एक समुद्री जंतु है और साइकान में कोई विशेष जनन अंग नहीं होते हैं। साइकान कैसा है? हर्माफ्रोडाइट जंतु होता है या द्विलिंगी जंतु होता है। और द्विलिंगी ऐसे प्राणी होते हैं जिनके एक ही शरीर में नर और मादा जनन अंग पाए जाते हैं। मतलब नर और मादा दोनों प्रकार के युग्मक का विकास एक ही प्राणी में होता है और इनका विकास अमीबोसाइट कोशिका से होता है, अमीबोसाइट कोशिका से। और प्रोटोगाइनी जो होता है, प्रोटोगाइनी के कारण साइकान में क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, क्रॉस फर्टिलाइजेशन। और साइकान के द्वारा जल में मुक्त किए गए जो शुक्राणु होते हैं, जब किसी अन्य साइकान के अंदर प्रवेश कर जाते तो मादा युग्मकों को निषेचित करते हैं, इस तरह से निषेचन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोती उद्योग के लिए कौन सा स्पंज हानिकारक होता है? अभी देखिए क्वेश्चन आया था घुमाकर, इस तरह से अब पूछा गया है। तो क्लियोना स्पंज हानिकारक होता है, उसको बोरिंग स्पंज कहा जाता है, क्योंकि ये ओएस्टर अथवा मोती जो प्रदान करने वाले मोलस्क होते हैं उनमें छिद्र बना देता है, सुरंग बना देता है और उन्हें नष्ट कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकान का पोला ब्लास्टुला है, पोला ब्लास्टुला, तो इसका आंसर सही होगा सी वाला, स्टोमोब्लास्टुला होता है। हम सभी लोग जानते हैं कि जो फर्टिलाइज्ड एग होता है, जो जायगोट होता है, उसमें बार-बार विभाजन होता है और विभाजन के बाद कोशिकाएं विभाजित होकर के ब्लास्टुला का निर्माण करती हैं, या ब्लास्टुला बन जाता है। ये स्टोमोब्लास्टुला क्या है? तो ब्लास्टुला का एक प्रकार होता है, एक प्रकार। आपको बता दें कि स्टोमोब्लास्टुला एम्फीब्लास्टुला के विकास के समय बनी संरचना होती है। और एम्फीब्लास्टुला क्या है? तो ये porifera संघ का लार्वा होता है या साइकान का लार्वा होता है। एम्फीब्लास्टुला क्या है? साइकान का लार्वा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलवणीय जल का स्पंज है। अलवणीय, a fresh water sponge is Spongilla. जो स्पॉन्जिला होता है ये अलवणीय जल का स्पंज होता है। अधिकांशतः स्पंज समुद्र जल में पाए जाते हैं या मैरीन वाटर में पाए जाते हैं और ताजे या अलवणीय जल में बहुत ही कम स्पंज पाए जाते हैं। और स्पॉन्जिला एक ऐसा ही स्पंज है जो अलवणीय जल में पाया जाता है या कह लीजिए कि फ्रेश वाटर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेलांचली जंतु पाए जाते हैं। बेलांचली जंतु किसमें पाए जाते हैं? तो आंसर इसका सही होगा बी, समुद्री जल में किनारों की ओर बेलांचली जंतु पाए जाते हैं। और आपको बता दें कि बेलांचली जंतु ये जो होते हैं गहरे समुद्र में रहने वाले पिलेजिक तथा समुद्र की तली पर रहने वाले बेंथिक कहलाते हैं। गहरे समुद्र में जो रहते हैं उन्हें पिलेजिक कहा जाता है, जो समुद्र की तली पर रहते हैं उन्हें बेंथिक कहा जाता है। क्वेश्चन है, स्पंजों में कंटिकाएं बनती हैं, किसके द्वारा बनती हैं? Spicules of sponges are formed by, तो स्पंजों में कंटिकाएं, आंसर सही होगा इसमें से सी, कंकजन कोशिकाओं के द्वारा या स्क्लेरोब्लास्ट के द्वारा बनती हैं। स्क्लेरोब्लास्ट के द्वारा, यानी कंटिकाओं का निर्माण स्क्लेरोब्लास्ट करता है। और जो थीसोसाइट्स हैं ये खाद्य पदार्थों का संग्रह करती हैं, थीसोसाइट्स।
और इसमें से जो पोरोसाइट्स है, पहला वाला ऑप्शन है, ये ट्यूबलर सेल्स होते हैं, ट्यूबलर, और ये ऑस्टिया बनाते हैं, यानी ऑस्टिया वाले छिद्रों का निर्माण करती हैं। और जो पिनेकोसाइट्स हैं, ये पिनेकोसाइट्स स्किन सेल्स होती हैं, स्किन सेल्स, यानी these cells are the skin cells of sponges, या कह लीजिए कि pinacocytes are part of the epithelium sponges, यानी उसके स्किन का निर्माण करती हैं, उसकी त्वचा का निर्माण करती हैं।
जो ट्रोफोसाइट्स हैं ये भोजन प्रदान करती हैं, भोजन, और जो क्रोमोसाइट्स हैं ये उत्सर्जी पदार्थ तथा रंगा पदार्थ प्रदान करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूकोसोलेनिया के देहभित्ति में उपस्थित मुख्य प्रकार की कोशिकाएं हैं। ल्यूकोसोलेनिया जो होती है इसमें कौन से मुख्य प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं? तो आंसर इसमें सही होगा पहला, पिनेकोसाइट्स, पोरोसाइट्स, कोइनोसाइट्स और अमीबोसाइट्स, ये मुख्य प्रकार की कोशिकाएं होती हैं जो ल्यूकोसोलेनिया में पाई जाती हैं। और ल्यूकोसोलेनिया क्या है? तो porifera संघ का एक समुद्री स्पंज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानवर जो समुद्र के तल में रहता है कहलाता है, क्या कहलाता है? तो आंसर इसमें से सही होगा बी, नितलस्थ कहलाता है, नितलस्थ। तो नितलस्थ मतलब समुद्र के तल पर रहने वाले जंतु और बहते हुए ताजे जल में रहने वाले जंतुओं को सरित जीवी कहा जाता है और स्थिर जलाशयों में रहने वाले जंतुओं को सरोजीवी कहा जाता है और समुद्री जल में स्वतंत्र रूप से रहने वाले जीवों को
अनबुद्धि यानी पेलेजिक होता है। तो इस प्रकार से बेंथिक यानी नितलस्थ समुद्र के तल पर रहने वाले जंतु होते हैं। लॉटिक यानी सरतजीवी मतलब बहते हुए जल में रहने वाले जंतु होते हैं। लेंटिक, लेंटिक का मतलब होता है स्थिर जलाशय में रहने वाले जंतु यानी सरोजीवी होते हैं। और पेलेजिक, पेलेजिक में अनबुद्धि यानी पेलेजिक होता है जो समुद्र के जल में स्वतंत्र रूप से रहने वाले जंतु होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं के एबाइसल रूप पाए जाते हैं। जंतुओं के एबाइसल रूप तो गहरे समुद्र में पाए जाते हैं। अब आपके मन में प्रश्न होगा कि एबाइसल क्या है? तो एबाइसल का मतलब होता है रसातल। एबाइसल मतलब रसातल अथवा अथाह कह लो। कहने का मतलब ये है कि रसातल क्षेत्र समुद्र का जो पेलेजिक क्षेत्र है, पेलेजिक क्षेत्र की एक परत होती है और इसमें जो एबिस है, एबाइसल में एबिस शब्द का अर्थ है अथाह। तो 4000 से 6000 मीटर की गहराई पर यह क्षेत्र हमेशा अंधकार में रहता है। 4000 से 6000 का मतलब है कि 13000 से 20000 फीट तक। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि महासागरों की गहराइयों में सागर तह का जो विस्तृत मैदानी क्षेत्र होता है उसे ही एबाइसल कहा जाता है या अतल मैदान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाथ स्पंज है तो यूस्पांजिया बाथ स्पंज के नाम से जाना जाता है, यानी यूस्पांजिया का साधारण नाम है बाथ स्पंज और इसका कंकाल दृढ़ श्रृंगी स्पंजी तंतुओं का बना होता है, यानी हॉर्नी का बना होता है और कंकाल का रंग उड़ाकर सुखा लिया जाता है और फिर उसे स्नान के कार्यों में लाया जाता है, स्नान के कार्यों में यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रकार की कोशिकाएं स्पंज में भोजन संचय करती हैं? भोजन का संचय करने वाली कोशिकाओं का नाम बताना है। तो थीसोसाइट कोशिकाएं स्पंज में भोजन का संचय करती हैं। आपको बता दें, स्पंज की देहभित्ति में तीन स्तर होते हैं जिनमें विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं होती हैं और इनमें थीसोसाइट मीसोफिल स्तर में होती हैं या मध्य स्तर में पाई जाती हैं जो भोजन का संचय करती हैं। जो ट्रोफोसाइट्स हैं ये मीसोफिल स्तर में होती हैं, इनका कार्य पोषण प्रदान करना होता है। और जो पिनेकोसाइट्स हैं ये बाहरी स्तर में होती हैं, पिनेकोडर्म कहलाती हैं, और कोइनोसाइट्स भीतरी स्तर में होती हैं जो मुख्यतः रक्षात्मक स्तर बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंज में कसाभ युक्त कोशिकाएं होती हैं। कसाभ युक्त कोशिकाएं कौन सी होती हैं? तो आंसर इसमें सही होगा बी, कोइनोसाइट्स कोशिकाएं कसाभ युक्त होती हैं। जो स्पंज होते हैं, स्पंज में कोइनोसाइट्स अथवा कॉलर कोशिकाएं इन्हें कहा जाता है या कीप कोशिकाएं कहा जाता है, ये कसाभ युक्त होती हैं या फ्लैजिलेटेड होती हैं। कसाभ युक्त मतलब फ्लैजिलेटेड होती हैं और ये कोशिकाएं स्पंज की देह भित्ति अथवा बॉडी वाल का सबसे भीतरी स्तर बनाती हैं, भीतर का स्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंज में कसाभ युक्त कोशिकाएं हैं। देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया है, तो कोइनोसाइट्स कोशिकाएं कसाभ युक्त कोशिकाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलिका में कंटिका के निर्माण के लिए सिलिका क्या किया जाता है? आंसर इसमें सही होगा डी, स्पंज द्वारा समुद्री जल से निष्कर्षित किया जाता है। आपको बता दें कि स्पंजों के देहभित्ति में मीसोफिल स्तर में स्थित स्क्लेरोब्लास्ट कोशिकाएं जो होती हैं ये कंटिका का स्रावण करती हैं, स्पिक्यूल्स बनाती हैं और इनके निर्माण के लिए ये समुद्री जल के द्वारा सिलिका को निष्कर्षित करती हैं, एक्सट्रैक्शंस करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरागैस्ट्रिक कैविटी का दूसरा नाम है, या पैरागैस्ट्रिक गुहा जो होती है इसका दूसरा नाम क्या होता है? तो स्पंजोसील गुहा कहा जाता है। Paragastric cavity is another name for क्या कहेंगे? स्पंजोसील कहेंगे, यानी स्पंज की केंद्रीय गुहा को ही स्पंजोसील कहते हैं और इसी को पैरागैस्ट्रिक गुहा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री अखरोट किस संघ में आते हैं? सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, स्पंज, हेमिकॉर्डेटा। समुद्री स्पंज किस संघ में आते हैं? तो आंसर सही होगा टीनोफोरा के अंतर्गत समुद्री स्पंज आते हैं। आपको बता दें कि समुद्री अखरोट टीनोफोरा संघ के जंतुओं को कहा जाता है और इन्हें काम्ब, जेली या समुद्री अखरोट कहते हैं, क्योंकि इनके शरीर पर चार अनुदैर्ध्य या लॉन्गिट्यूडनल प्लेट्स पाई जाती हैं, इसीलिए इन्हें समुद्री अखरोट कहा जाता है।
चलिए अब संघ सीलेंट्रेटा से पूछे जाने वाले संपूर्ण MCQ को देख लेते हैं।
पहला क्वेश्चन है, दंश कोशिका अथवा निमेटोसिस्ट है एक। ऑप्शन इसमें सही होगा डी वाला, कोशिका का भाग होती है, कोशिका का भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में जनन किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन इसमें सही होगा डी, लैंगिक तथा अलैंगिक प्रकार से हाइड्रा में जनन होता है। अगर इसमें लैंगिक प्रकार को देखा जाए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को देखा जाए, तो लैंगिक जनन विपरीत परिस्थितियों में होता है। जब तालाब में जल सूखने लगता है, CO2 की अधिक मात्रा होने लगती है, भोजन की कमी होती है, तो लैंगिक जनन होता है हाइड्रा में। और लैंगिक जनन की क्रिया में इसके शरीर पर छोटी छोटी गांठों जैसे गोनट्स बन जाते हैं, गोनट्स का निर्माण हो जाता है। तो इस तरह से जनन होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, इस तरह से गोनट्स बन जाते हैं। और अलैंगिक जनन में या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, मुकुलन के द्वारा या बडिंग के द्वारा जनन होता है। और हाइड्रा में क्लीवेज टोटल होलोब्लास्टिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेली मछली किस वर्ग से संबंधित है? जेली मछली जो है वो किस वर्ग में पाई जाती है? तो इसका आंसर सही होगा पहला, साइफोजोआ में पाई जाती है अथवा स्काइफोजोआ इसको भी हम कह सकते हैं, स्काइफोजोआ। और जेली मछली को जेली फिश अथवा ऑरिलिया भी कहते हैं, ऑरिलिया। और इसी वर्ग के अंतर्गत राइजोस्टोमा भी आता है, राइजोस्टोमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सीलेंट्रेट है? इनमें से कौन एक सीलेंट्रेट है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, समुद्री पेन, समुद्री मछली, समुद्री अर्चिन, समुद्री खीरा। इसमें ऑप्शन सही होगा पहला, समुद्री पेन एक सीलेंट्रेट है। शेष सभी जंतु echinodermata संघ के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरल चट्टाने कौन से जंतु बनाते हैं? ऐसे कौन से जंतु हैं जो कोरल चट्टानों का निर्माण करते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, सीलेंट्रेट्स कोरल चट्टाने बनाते हैं। और आपको बता दें कि इस प्रकार की चट्टाने समुद्र के अंदर पाई जाती हैं, समुद्र के अंदर, और हिंदी में इन्हें प्रवाल शैल भी कहते हैं, प्रवाल शैल। और ये कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा है, हाइड्रा क्या है? उभय लिंगाश्रयी, जरायुज, एक लिंगाश्रयी, लैंगिक अंगों का भाव। तो ऑप्शन सही होगा इसमें से पहला, उभय लिंगाश्रयी होता है। और उभय लिंगाश्रयी यानी द्विलिंगी होता है। कुछ हाइड्रा जो होते हैं वो एक लिंगी भी होते हैं, अधिकतर हाइड्रा उभय लिंगाश्रयी ही होते हैं। और उभय लिंगाश्रयी में अन्य जंतुओं को अगर देखा जाए तो केचुआ है, टेपवार्म है, जोंक है, ये भी सभी क्या होते हैं, द्विलिंगी अथवा उभयलिंगी होते हैं। और द्विलिंगी या उभयलिंगी ऐसे जंतु जिनके एक ही शरीर में नर और मादा जनन अंग पाए जाते हैं, उसे ही उभयलिंगाश्रयी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रचलन का मैथुन से संबंध नहीं है। किसमें प्रचलन का मैथुन से संबंध नहीं होगा? तो हाइड्रा में प्रचलन का मैथुन से संबंध नहीं है, क्योंकि इसमें जो प्रचलन अंग होते हैं वो फ्लैजिला और स्यूडोपोडिया पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ सिलेंट्रेटा को स्थापित किया गया है, किस पर स्थापित किया गया है? तो जो संघ सिलेंट्रेटा है ये संगठन के ऊतक स्तर पर स्थापित है। यानी जब बहुत सी कोशिकाएं मिल जाती हैं आपस में एक जैसा कार्य करने लगती हैं, या कई सारी कोशिकाएं एक जैसा कार्य करने के लिए एक विशेष संरचना का निर्माण करती हैं, तो उसे ही ऊतक कहा जाता है। तो ऊतक संगठन यानी इसमें ऊतक पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हाइड्रा की एक कोशिका में कशाभिका एवं पादाभ दोनों पाए जाते हैं। इनमें से कौन सी ऐसी कोशिका है जिसमें कशाभिका यानी फ्लैजिला और पादाभ यानी स्यूडोपोडिया दोनों पाए जाते हैं? तो आंसर सही होगा डी, पोषक कोशिका। जो हाइड्रा है, हाइड्रा में फ्लैजिला और स्यूडोपोडिया किस कोशिका में पाए जाते हैं? तो ये दोनों जो फ्लैजिला होते हैं, जो स्यूडोपोडिया होते हैं, दोनों प्रचलन अंग होते हैं और ये दोनों पोषक कोशिका के अंतर्गत पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा है, हाइड्रा क्या है पूछा गया है, तो ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, आलवणीय जलीय, यानी आलवणीय जलीय का मतलब है कि समुद्री जल में नहीं पाया जाता है, सादे जल में पाया जाता है या मीठे जल में पाया जाता है। और अरीय सममित एवं द्विस्तरीय, इनके बारे में डिटेल से समझने के लिए अरीय सममित क्या है, द्विस्तरीय क्या है, आप मेरा लेक्चर वाला वीडियो देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में उपकला पेशी कोशिकाएं पाई जाती हैं। हाइड्रा में उपकला पेशी कोशिकाएं कहा गया है, तो ऑप्शन सही होगा इसमें से दोनों, ए व बी दोनों में, यानी अंतस्थ त्वचा और बाह्य त्वचा दोनों में, यानी एंडोथीलियम और एपिडर्मिस दोनों में उपकला पेशी कोशिकाएं पाई जाती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, फंजिया का साधारण नाम है। फंजिया का साधारण नाम क्या होता है? देखिए इसको लेक्चर में मैंने समझाया भी था। तो फंजिया का साधारण नाम कुकुरमुत्ता कोरल होता है, यानी फंजिया जो है ये कुकुरमुत्ता कोरल के नाम से भी जानी जाती है। और लाल कोरल कोरेलियम है, मस्तिष्क कोरल मिएंड्रना है, आर्गन पाइप कोरल ट्यूबीपोरा को कहा जाता है। लाल कोरल कोरेलियम, मस्तिष्क coral Meandrina, organ pipe coral Tubipora को कहा जाता है। सभी चीजें अच्छे से याद रखेंगे, कहीं से भी प्रश्न बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरूपता देखी जाती है। बहुरूपता इस किसमें देखी जाती है? Polymorphism is seen in. Answer सही होगा इसमें से पहला, सीलेंट्रेटा में बहुरूपता पाई जाती है। यानी सीलेंट्रेटा संघ के जो जंतु होते हैं इनके शरीर कई रूपों में देखे जाते हैं, और जब कई रूपों में शरीर दिखता है तो उसे ही पॉलीमॉर्फिज्म कहा जाता है, बहुरूपता कहा जाता है। और अगर सिलेंट्रेटा की मुख्य रूप से बात करें तो दो रूपों में पाई जाती है, पॉलिप और मेड्यूसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस पाया जाता है। मेटाजेनेसिस किसमें पाया जाता है?
आंसर सही होगा बी, ओबेलिया में मेटाजेनेसिस पाया जाता है। और सिलेंट्रेटा संघ के कुछ जंतुओं में अलैंगिक और लैंगिक अवस्थाओं का जो जीवन चक्र है वो पीढ़ी एकांतरण होता है, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, इसे ही मेटाजेनेसिस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस किस वर्ग के जंतुओं में देखने को मिलती है? अभी तो हम लोग जानते हैं कि सिलेंट्रेटा में मेटाजेनेसिस, लेकिन अब वर्ग की बात की गई है, किस वर्ग में जंतुओं में देखने को मिलती है, तो इसमें ऑप्शन सही होगा पहला हाइड्रोजोआ। इसको मैं भी मैंने थ्योरी में समझाया था कि हाइड्रोजोआ के अंतर्गत मेटाजेनेसिस देखने को मिलती है या अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है, तो हाइड्रोजोआ इसमें सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस की परिघटना देखने को मिलती है। देखिए अब इसमें संघ को लेकर कोई क्वेश्चन किया गया है, कई तरीके से एक ही क्वेश्चन को पूछा जाता है, इसमें संघ को पूछ लिया गया है। तो मेटाजेनेसिस की परिघटना देखने को किसमें मिलेगी? सीलेंट्रेट्स में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक त्रिजतः सम्मित अकशेरुकी प्राणी जिसमें केवल ऊतक विभेदन है रखा जाएगा, किसमें रखा जाएगा? तो ऑप्शन सही होगा निडेरिया में रखा जाएगा या सिलेंट्रेटा में रखा जाएगा, क्योंकि सिलेंट्रेटा का नया नाम निडेरिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इफायरा लार्वा किसके जीवन चक्र में होता है? इफायरा लार्वा, इसको भी मैंने बताया था लेक्चर में। इफायरा लार्वा ऑरेलिया के जीवन चक्र में बनता है, जो ऑरेलिया है इसके जीवन चक्र में बनता है। और ऑरेलिया क्या है? तो जेलीफिश होती है। और ऑरेलिया में तीन लार्वा अवस्थाएं बनती हैं, प्लेनुला, स्काइफोस्टोमा और इफायरा। जबकि जो ओबिलिया है, ओबिलिया में केवल प्लेनुला लार्वा अवस्था पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ ज्वालामुखीय द्वीपों के तटों के पास पाई जाने वाली प्रवाल भित्ति कहलाती है। जो ज्वालामुखी द्वीप होते हैं उनके तट हैं, तटों के पास में कौन सी प्रवाल भित्ति पाई जाती है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, तटीय प्रवाल भित्ति पाई जाती है। और आपको बता दें जो तटीय प्रवाल भित्ति है ज्वालामुखी के द्वीपों के पास तटों पर बनती है। जो प्रवाल रोधिका है, अब यहाँ पर प्रवाल रोधिका आगे पूछा जा सकता है, तो प्रवाल रोधिका है ये किनारों से दूर बनते हैं, जो ज्वालामुखी के किनारे होते हैं उनसे दूर बनते हैं। और जो प्रवाल द्वीप वलय हैं ये लैगून के चारों ओर बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरल चट्टाने कौन से जंतु बनाते हैं? कोरल चट्टाने, coral reefs are formed by coelenterata जो होते हैं ये कोरल चट्टानों का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक कोरल नहीं है? Which of the following is not a coral? Answer सही होगा इसमें से डी, साइनिया जो है ये कोरल नहीं है। और जो
पिन्नेटुला है, ट्यूबिपोरा है, ऑक्यूलाइना है, एक प्रकार के कोरल हैं, लेकिन साइनिया कोरल नहीं है। साइनिया संघ सिलेंट्रेटा के जो स्काइपोजोआ वर्ग है, स्काइफोजोआ परिवार से है, जबकि जो अन्य तीनों हैं ये एंथोजोआ परिवार से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु परजीवी नहीं है? मच्छर, फीताकृमि, समुद्री एनीमोन, जोंक। कौन सा जंतु परजीवी नहीं है? Which of the following is non parasitic animal? Answer सही होगा इसमें से सी, समुद्री एनिमोन परजीवी नहीं है, पैरासिटिक एनिमल नहीं है। जो फीता कृमि है, जोंक है, मादा मच्छर है, ये सभी पैरासिटिक एनिमल हैं, परजीवी मच्छर होते हैं, जबकि समुद्री एनिमोन नहीं है, यह एक सहभोजी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में पुनर्जनन होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, regeneration in occurs by, option सही होगा इसमें से सी, मार्फोलैक्सिस से होता है। मार्फोलैक्सिस आपको बता दें कि जो पुनर्जनन है अथवा जो रीजनरेशन है दो प्रकार से होता है। एक तो अभिरूपांतरण यानी कि इपीमॉर्फोसिस से, जब शरीर का कोई भी भाग फिर से उत्पन्न हो जाता है तो उसे ही एपिमॉर्फोसिस कहा जाता है। और जो मॉर्फोलैक्सिस है, जब एक छोटे से भाग से संपूर्ण जीव का निर्माण हो जाता है, जैसे हाइड्रा में है, स्पंज में है, ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में शारीरिक संगठन होता है। तो हम सभी लोग ये क्वेश्चन अभी पहले पढ़ चुके थे, थोड़ा सा बदला हुआ है, अलग तरीके से दिया गया है। तो हाइड्रा में शारीरिक संगठन ऊतकीय स्तर का होता है, ऊतकीय स्तर का। और हम सभी लोग जानते हैं जो हाइड्रा है इसमें बहुत सी कोशिकाएं आपस में मिलकर एक समान कार्य करने लगती हैं या एक समान कार्य करने के लिए व्यवस्थित हो जाती हैं और शारीरिक संगठन बहुकोशिकीय स्तर का हो जाता है या ऊतकीय स्तर का हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है लेकिन मस्तिष्क नहीं होता? तो आंसर इसमें सही होगा बी, हाइड्रा में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, नर्वस सिस्टम पाया जाता है, लेकिन ब्रेन नहीं होता है, मस्तिष्क नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया के मेटाजेनेसिस के संबंध में निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से बी, हाइड्रेंथ लैंगिक अवस्था, ये सही सुमेलित नहीं है। पॉलिप या हाइड्रेंथ अलैंगिक अवस्था होती है, लैंगिक अवस्था नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरूपी प्राणी। तो बहुरूपी प्राणी इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, हाइड्रेक्टेनिया बहुरूपी प्राणी के अंतर्गत आता है या पॉलीमॉर्फिक एनिमल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जंतु समूह phylum coelenterata वर्ग एक्टिनोजोआ के उपवर्ग हेक्साकोरेलिया में सम्मिलित है? ऑप्शन इसमें सही होगा
बी यूट्रिसिना जोएंथस और एडवर्डसिया, ये सम्मिलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंसिका है, दंसिका क्या है? तो इसमें ऑप्शन सही होगा सी, एक कोशिका का भाग होती है दंसिका। व्हाट इज निमेटोसिस्ट? तो पार्ट ऑफ सेल होती है। और आपको बता दें, दंसिका अथवा निमेटोसाइट्स की उपस्थिति सिलेंट्रेटा संघ के जंतुओं का विशेष लक्षण होता है और ये निडोसाइट या निडोब्लास्ट के नाम से भी जानी जाती हैं। निडोसाइट या निडोब्लास्ट भी कहा जाता है। और ये विशेष तरीके के कोशिकांग होते हैं, पार्ट ऑफ सेल्स होते हैं और इनमें हिप्नोटॉक्सिन नामक जहरीला पदार्थ भरा रहता है, विषैला पदार्थ भरा होता है, जो कि प्रोटीन तथा फिनॉल का मिश्रण होता है। प्रोटीन और फिनॉल का मिश्रण होता है जो हिप्नोटॉक्सिन विष होता है। और निडोब्लास्ट स्वतंत्र छोर पर एक धागे नुमा संरचना होती है जिसमें कांटे लगे होते हैं, दंश प्रवर्ध कहलाते हैं। जो कांटे होते हैं क्या कहते हैं? दंश प्रवर्ध कहा जाता है। और इसी से या निमेटोसिस्ट की सहायता से ही हाइड्रा अपने शिकार को पकड़ता है और सुरक्षा भी करता है। अधिक जानकारी के लिए मेरा लेक्चर वाला आप वीडियो देखिए, उसमें मैंने डिटेल से चित्र सहित समझाया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ किसमें होता है? तो हम सभी लोग जान गए हैं, निमेटोसिस्ट में हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की दंश कोशिका से निकलने वाला विषैला द्रव है। जो हाइड्रा है उसकी दंश कोशिका से कौन सा विषैला द्रव निकलता है? तो देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर कैसे पूछा गया है, तो इसमें ऑप्शन सही होगा हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ या विषैला द्रव निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा के निमेटोसिस्ट में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ है। उसी क्वेश्चन को फिर से पूछा गया है किस तरह से घुमा करके, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा? हिप्नोटॉक्सिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंसिका निम्न में पाई जाती है। तो दंसिका सीलेंट्रेटा संघ में पाई जाती है, सीलेंट्रेट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया की संवेदी कोशिकाएं हैं। ओबिलिया की संवेदी कोशिकाएं लिथोसाइट्स होती हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ओबिलिया में मेड्यूसा की जो एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस स्तर में या एपिडर्मिस लेयर में लिथोसाइट नामक कोशिकाएं पाई जाती हैं, जो स्टेटोलिथ या आटोलिथ नामक पदार्थ स्रावित करती हैं। जो लिथोसाइट कोशिकाएं होती हैं ये स्टेटोलिथ या आटोलिथ नामक पदार्थ का स्रावण करती हैं, ये पदार्थ निकालती हैं और ये कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं तथा संतुलन का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। स्टेटोसिस्ट किसमें पाई जाती है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, ओबिलिया में स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। आपको बता दें कि ओबिलिया सिलेंट्रेटा संघ का जंतु है और इस संघ के जंतुओं में अल्प विकसित या प्रिमिटिव तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, नर्वस सिस्टम पाया जाता है और इनमें स्टेटोसिस्ट नामक संतुलन अंग पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लैनुला लार्वा किसके जीवन चक्र में बनता है? प्लैनुला लार्वा किसके जीवन चक्र में बनेगा? तो ऑप्शन सही होगा बी, ओबिलिया के जीवन चक्र में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिप्लोब्लास्टिक आगुहिका अवस्था पाई जाती है। डिप्लोब्लास्टिक आगुहिका अवस्था किसमें पाई जाती है? ऑप्शन सही होगा सी, समुद्री एनिमोन में डिप्लोब्लास्टिक आगुहिका अवस्था पाई जाती है। आपको बता दें कि डिप्लोब्लास्टिक उन जंतुओं को कहा जाता है जिनमें दो जननिक स्तर पाए जाते हैं, जर्म लेयर दो पाई जाती हैं, एक्टोडर्म और इंडोडर्म। अगर डिप्लोब्लास्टिक होता तो उसमें तीन जननिक स्तर पाए जाते, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मेसोडर्म। जबकि दो जननिक स्तर हैं तो एक्टोडर्म और एंडोडर्म पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा सभी प्रकार के खाद्य पचा सकता है, इसे छोड़कर किस चीज को छोड़कर हाइड्रा सभी चीजों को पचा सकता है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से बी, स्टार्च को छोड़ करके हाइड्रा सभी चीजों को पचा सकता है। हाइड्रा में पाचन जो होता है ये इंट्रासेलुलर तथा एक्स्ट्रासेलुलर दोनों प्रकार का होता है, यानी अंतःकोशिकीय और बाह्य कोशिकीय दोनों प्रकार का पाचन पाया जाता है। और यह प्रोटीन, वसा तथा कुछ शर्कराओं का पाचन कर सकता है, लेकिन यह स्टार्च का पाचन नहीं कर सकता है। क्यों नहीं कर सकता अगर पूछा जाए? क्योंकि इसके पाचन से संबंधित इसमें एंजाइम ही नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया के भोजन ग्रहण करने वाले ज्वाइट्स कहलाते हैं। ओबिलिया के भोजन ग्रहण करने वाले ज्वाइट्स क्या कहलाते हैं? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, पॉलिप कहलाते हैं। जो ओबिलिया है ये एक बहुरूपी जंतु होता है, पॉलीमॉर्फिक एनिमल होता है और इसकी कॉलोनी में कई प्रकार के सदस्य पाए जाते हैं। इसमें से पॉलिप भोजन ग्रहण करने का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की किन कोशिकाओं को भ्रूणीय आरक्षण कहा जाता है? हाइड्रा की ऐसी कौन सी कोशिकाएं हैं? Which cells in hydra are called embryonic reserve? Option सही होगा इसमें से बी, अंतराली कोशिकाएं या इंटरस्टिशियल सेल्स। और इसके बारे में मैंने लेक्चर में डिटेल से समझाया था इंटरस्टिशियल सेल्स के बारे में। और इंटरस्टिशियल सेल्स टोटीपोटेंट होती हैं। टोटीपोटेंट अर्थात इन कोशिकाओं का जो रूपांतरण है किसी भी दूसरी अन्य प्रकार की कोशिकाओं में हो सकता है, इसीलिए इन्हें भ्रूणीय आरक्षण कहा जाता है, एम्ब्रियोनिक रिजर्व कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑरेलिया में रोपेलियम एक जटिल संरचना है। जो ऑरेलिया इसमें रोपेलियम एक जटिल संरचना है किसकी?
ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, पांच संवेदी अंगों की। जो रोपेलियम है, रोपेलियम ऑरेलिया की एक संवेदी संरचना होती है, सेंसिटिव स्ट्रक्चर होता है, और इसमें कुल तीन प्रकार के पांच संवेदी अंग पाए जाते हैं, जिसमें से ऑसेली, ऑल्फैक्टरी पिट्स, टेंटेकुलोसिस्ट ये पाए जाते हैं।
देखिए वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है, इसलिए जितने भी अब क्वेश्चन non chordata के बचे हुए हैं वह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेकर के आएंगे। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक तथा शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।